नमस्कार, welcome to my YouTube channel Python classroom diary. हमारी नई सीरीज स्टार्ट हो चुकी है understand MS Word basics. Part one में हमने सीखा था फॉन्ट सेक्शन के अंतर्गत आने वाले कुछ कमांड्स को। Today we are going to learn paragraph section. तो paragraph सेक्शन को सीखने के लिए हम चलते हैं MS WORD की स्क्रीन पर। This is MS Word और हमने कल सीखा था ये part font section. Today we are going to learn paragraph section. इस paragraph सेक्शन में जो कमांड्स हैं हम उसको आ, सीखेंगे आज। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कुछ लिस्ट टाइप की हुई है, स्ट्रीम्स की लिस्ट है ये, science, commerce, humanities stream. Generally इस तरह की जब हम लिस्टिंग टाइप करते हैं तो उसमें कोई ना कोई numbering या bullets होते हैं। Bullets मीन्स जब आप कोई साइन लगा देते हैं, लाइक यहाँ देख सकते हैं आप, डॉट लगा हुआ है या सर्कल लगा हुआ है, स्क्वायर है, ये अलग से कोई पिक्चर फॉर्म में है। तो इस तरह का कोई भी बुलेट आप जो चाहते हैं वो आप सिलेक्ट करके लगा सकते हैं। और bullets नहीं चाहते तो आप numbering भी सिलेक्ट कर सकते हैं। numbering के भी कई सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं कि किस तरह की numbering चाहते हैं आप। तो आपको पूरे डेटा पर, कंप्लीट डेटा पर आपको चाहिए bullets, तो यू कैन सेलेक्ट जो भी चाहिए। आपने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया। मैं फॉन्ट साइज थोड़ा सा इंक्रीज कर देती हूँ जिससे आपको क्लियरली दिखाई देगा। यदि आपको इस तरह की bullets नहीं चाहिए then you can select numbering. अभी numbering में भी कई सारे फॉर्मेट्स है, आप देख सकते हैं, वन डॉट, टू डॉट और वन ब्रैकेट, टू ब्रैकेट, जैसा भी आप चाहते हैं यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो मान लीजिए हमने सेलेक्ट किया ये, तो ये आपकी सीक्वेंसिंग आ गई, जो भी आपने numbering सेलेक्ट करनी थी वो सिलेक्ट हो गई। Now third option is multi level list. Multi level means कई सारे लेवल आ रहे हैं आपके, एक के अंदर एक लिस्ट है, उसके अंदर भी कोई और लिस्ट है, यानी कई सारे लेवल्स हो सकते हैं। तो उस तरह की लिस्ट के लिए you can select multi level list. इसको समझने के लिए पहले तो जो हमने अप्लाई की थी numbering उसको हम हटा देते हैं। दोबारा इस पर क्लिक करेंगे तो ये हट गई। अब हम क्या चाहते हैं कि साइंस, कॉमर्स, ह्यूमैनिटीज ये सब क्या है, स्ट्रीम्स हैं। तो स्ट्रीम्स के अंदर साइंस लिखना चाहते हैं, थोड़ा अंदर लिख देते हैं इसको। देन साइंस में हम देना चाहते हैं सब्जेक्ट्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स। इसी तरीके से कॉमर्स में भी हम ले लेते हैं सब्जेक्ट अकाउंट्स, एक ह्यूमैनिटीज में लिख देती हूँ ठीक, अब हम क्या कर रहे हैं, इस पूरे डेटा को सिलेक्ट कर रहे हैं और सिलेक्ट करने के बाद मल्टी लेवल लिस्ट हमने सिलेक्ट कर ली। नाउ अब आप देख सकते हैं किस तरह की हमारी मल्टी लेवल लिस्ट बन गई। स्ट्रीम्स के अंदर है साइंस और साइंस के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स। ऐसे ही कॉमर्स के अंदर हमने लिया था अकाउंट्स। यदि हम अकाउंट्स के एंड में कर्सर लाके एंटर करते हैं तो इसी की कंटिन्यूशन में ये इसकी लिस्ट बनेगी। जैसे हमने यहाँ लिख दिया business studies. Now third option is economics. इसी तरीके से आप ह्यूमैनिटीज के ज्योग्राफी पे जाकर और सब्जेक्ट्स टाइप कर सकते हैं। तो ये आपकी मल्टी लेवल लिस्ट इस तरह से तैयार हो जाएगी। ठीक, अब ऑप्शन आता है अलाइनमेंट्स। ये जो आपको चार तरह के ऑप्शन दिख रहे हैं, दिस इज फॉर ALIGNMENT. तो ALIGNMENT समझने के लिए हम कुछ टेक्स्ट यहाँ पर ले लेते हैं। ये हम हटा देते हैं यहाँ पर इस लिस्ट को। मैंने कुछ टेक्स्ट यहाँ पर टाइप कर लिया। ठीक, फिलहाल ये कैपिटल्स में है, हमने लास्ट टाइम सीखा था। यदि हम इसको सेंटेंस केस बनाना चाहते हैं तो हम सेंटेंस केस बना सकते हैं। फॉन्ट साइज यहाँ से इंक्रीज भी कर सकते हैं, राइट। अब हम क्या चाहते हैं, ALIGNMENT करना। अभी जो सिलेक्शन दिख रहा है आपको लेफ्ट ALIGNMENT दिख रहा है, यानी जो टेक्स्ट है वो लेफ्ट साइड से लिखना स्टार्ट हो रहा है। यदि हम टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं और CENTER ALIGNMENT करते हैं तो टेक्स्ट का ALIGNMENT CENTER में हो जाएगा, यानी पूरा जो लाइन आपने लिखी है वो CENTER के अकॉर्डिंगली एडजस्ट हो जाएगी, CENTER पोजीशन के अकॉर्डिंग। यदि हम इसमें टेक्स्ट और टाइप करेंगे तो ये और इस साइड बढ़ता जाएगा। We can also do formatting of image. ये, ये एरर आ रही है, एरर को आप देख सकते हैं। राइट क्लिक किया तो यहाँ से हम ऑप्शन जो सजेस्टेड होता है कि क्या करेक्ट स्पेलिंग है वो हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये सेंटर के अकॉर्डिंगली टेक्स्ट को एडजस्ट कर देता है। यदि हमने इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करके हमने कहा राइट अलाइन, दैट मीन्स जो भी टेक्स्ट होगा राइट साइड हो जाएगा, यानी जितना स्पेस बच रहा है वो लेफ्ट साइड में बचेगा और टेक्स्ट जो है वो राइट साइड से एडजस्ट होगा। Justified का मतलब क्या हुआ, ये जो फोर्थ ऑप्शन इज justified, इसमें दोनों तरफ से स्पेसिंग इक्वल होगी। दैट मीन्स जो टेक्स्ट है वो अकॉर्डिंगली एडजस्ट हो जाएगा और दोनों तरफ से जो लाइन है वो आपको इक्वल मिलेगी। यानी इस तरफ देखेंगे और राइट साइड और लेफ्ट साइड में देखेंगे तो आपको अनइवन नहीं नजर आएगा। जैसे कि आप इसको लेफ्ट को सेलेक्ट करते हैं यदि, तो आपको दिखता है कि यहाँ पर जो है वो लेवल सेम नहीं है, यहाँ अनइवन दिख रहा है, यहाँ, यहाँ एंड, यहाँ पर हो गई लाइन, सेकेंड लाइन यहाँ एंड हुई, थर्ड लाइन यहाँ एंड हुई। कोई बुक हम देखते हैं तो बुक में हमें इवन दिखता है इस फॉर्मेट में। तो हमारी जैसी रिक्वायरमेंट होगी हम उस हिसाब से अपने टेक्स्ट को अलाइन कर सकते हैं। तो ये जो हमने टाइप किया है इट इज paragraph. Paragraph क्यों है, हमने यहाँ तक पूरा कंटिन्यूशन में टाइप किया है और यदि मैं यहाँ से एंटर कर देती हूँ तो यहाँ पर हमारा एक पैराग्राफ एंड हो जाता है, राइट। तो अब हम इस पे ऑप्शन देखते हैं। ये जो दिख रहा है this is for line and paragraph spacing. हम टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे, नाउ इस पे क्लिक किया। अब हमें LINE SPACING चाहिए, मतलब इन ये जो लाइंस हैं इनके बीच की स्पेसिंग को बढ़ाना है, इंक्रीज करना है। तो by default it is 1। यदि हम 1.15 करते हैं तो आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा और इंक्रीज हो गया। ये देख सकते हैं आप लाइन की स्पेसिंग इंक्रीज हो रही है, ठीक। तो आपको जितनी स्पेसिंग रखनी है आप इतनी स्पेसिंग रख सकते हैं। आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी आपका टेक्स्ट का साइज है उसके अकॉर्डिंग ही जितनी बड़ी ये लाइन में स्पेसिंग ले रहा है उतना ही लेगा। मतलब वन का मीनिंग है कि जितनी वन लाइन आती है उसी वो चीज डबल में आपको देना है, यानी 1.15 रेशो में देना है, 2.0 मतलब कि डबल स्पेसिंग में आपको एडजस्ट करना है टेक्स्ट। तो जैसा आप चाहते हैं वैसा सिलेक्ट कर सकते हैं, इस टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। Then add space before paragraph और रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ। इसके लिए हमारे पास दो पैराग्राफ होने चाहिए जिससे आप समझ पाएंगे। तो मैं इसी टेक्स्ट को कॉपी कर देती हूँ जिससे दो पैराग्राफ हमारे बन जाएंगे, राइट। और समझने के लिए पहले मैं LINE SPACING कम कर देती हूँ जिससे आपको पैराग्राफ पर आप कंसंट्रेट कर पाएं।
फिलहाल ये नॉर्मल पैराग्राफ्स लिखे हुए हैं, दो पैराग्राफ में आपको डेटा दिख रहा है। यदि आप इनको सेलेक्ट करते हो और आपने सेलेक्ट किया ऐड स्पेस बिफोर पैराग्राफ, तो ऐड स्पेस बिफोर पैराग्राफ से क्या हो रहा है कि पैराग्राफ के पहले स्पेसिंग ऐड हो रही है, और रिमूव करते हैं तो देखिए यहाँ से रिमूव हो गया। आपको फर्क समझ में आ रहा होगा, ऐड से ऐड हो रहा है और रिमूव से स्पेसिंग रिमूव हो रही है बिटवीन पैराग्राफ। तो पैराग्राफ के पहले से आपको स्पेस हटाना है या रिमूव करना है या पहले हटाना है रिमूव करना है, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक, एक चीज और ध्यान रखनी है कि ये जो फॉन्ट सेक्शन भी हमने लास्ट में देखा था, यहाँ पर एक छोटा सा आइकन बना हुआ है। इसी तरीके से पैराग्राफ में भी यहाँ आइकन बना हुआ है। तो जब आप इस आइकन पे या इस इमेज पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से पूरा फॉन्ट टूल बॉक्स एक साथ ओपन हो जाता है और जितने भी फॉन्ट्स में ऑप्शन है वो एक साथ आपको यहाँ पर नजर आएंगे। आप एक साथ सारी सेटिंग कर सकते हैं। इसी तरीके से पैराग्राफ में भी आप जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे और जो जो भी ऑप्शन है आपके पैराग्राफ सेक्शन में आपको यहाँ पर नजर आएंगे। LINE SPACING कितनी चाहिए आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इंडेंटेशन यानी यहाँ से स्पेसिंग कितनी होनी चाहिए, टेक्स्ट कहाँ से शुरू हो वो इंडेंटेशन कहलाता है, वो सब आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ मैं हर एक पार्ट को कवर नहीं करूँगी, यहाँ मैं केवल उन ऑप्शंस को कवर कर रही हूँ जो नॉर्मली ज़रूरत में आते हैं, क्योंकि जो आप डेली रूटीन में जो काम करते हैं उस काम को करने के लिए जो भी कमांड्स ज़रूरी हैं केवल उन कमांड्स को मैं यहाँ पर डिस्कस कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इमेज सॉरी पैराग्राफ में स्पेसिंग हमने यहाँ पर एडजस्ट किया। Now this is to change the colour behind the selected text, यानी ये फिल कलर, ये फिल बकेट सी बनी हुई है जिसमें ये कलर नीचे आ रहा है, तो this is to fill colour. यदि मैं यहाँ से कलर चेंज कर देती हूँ, कुछ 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 ये हाईलाइट टाइप का ही दिख रहा है आपको, लेकिन इसने पूरा टेक्स्ट सेलेक्ट कर दिया। ठीक, इस तरह से मैं यहाँ तक लेती हूँ तो ये इतना ले लिया इसने, तो ये फिल कलर हो गया ऑप्शन। नाउ ये ऑप्शन मैं आपको बाद में बताऊंगी, अभी यहाँ पर आपको समझ नहीं आएगा। यहाँ आप देख सकते हैं एक ए टू जेड ऑप्शन दिख रहा है, this is to sort. Sort means मान लीजिए आपका कुछ डेटा लिखा हुआ है, मैं यहाँ पर डेटा आपके लिए टाइप कर देती हूँ, लाइक एप्पल, मैंगो, बनाना, कुछ फ्रूट्स के नाम हमने ले लिए, स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, वाह वाह। अब हमें इन्हें सॉर्ट करना है, यानी अरेंज करना है असेंडिंग या डिसेंडिंग में। तो हम क्या कर सकते हैं, टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे और इस वाले आइकन पे हम क्लिक करेंगे। नाउ यहाँ ये पूछ रहा है टेक्स्ट बेस पे करना है, हमारा तो टेक्स्ट ही है तो टेक्स्ट ही रहना चाहिए। यदि आपके नंबर्स होंगे तो आप यहाँ से नंबर सेलेक्ट कर लोगे, फिलहाल टेक्स्ट है। असेंडिंग में चाहिए या डिसेंडिंग में, असेंडिंग बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड है। आप देखें असेंडिंग में करने पर क्या होना चाहिए, बनाना सेकंड नंबर पे आना चाहिए।
आप देख सकते हैं बनाना सेकंड पे आ गया, गुआवा थर्ड पर एंड मैंगो फोर्थ पे। यदि मैं इसको वापस से करती हूँ और मैं डिसेंडिंग सेलेक्ट करती हूँ then mango should come first. तो आप देख सकते हैं इस तरह से आप डेटा को सॉर्ट भी कर सकते हैं असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में, राइट। तो आज का हमारा ये सेक्शन कंप्लीट हो गया। जो बाकी के ऑप्शन बचे हैं वो फिलहाल आपके लिए यूज़फुल नहीं है। जब आगे के टूल्स हम सीखेंगे, आगे और भी ऑप्शंस के बारे में बात करेंगे, तब इन टूल्स का यूज़ मैं आपको समझाऊंगी। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइए, और कोई भी आपको डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हैं। आज के इस सेक्शन की यानी पैराग्राफ सेक्शन में जितने कमांड्स हैं उसकी प्लीज़ घर पर आप प्रैक्टिस कीजिए, जिससे आगे आने वाले वीडियो में जो भी नया सीखेंगे वो इसका एडिशनल होगा और आप उसको अच्छे से सीख पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.